हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम एक न्यू वैकेंसी की डिस्कशन करने वाले हैं, जो वैकेंसीज आउट की गई है NALCO Recruitment 2021। इसमें ITI Pass All Trade के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, परमानेंट जॉब है, ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। आज के वीडियो में हम एग्जाम फीस, मेल और फीमेल, सैलरी है वो उनतीस हज़ार से सत्तर हज़ार तक है। काफ़ी अच्छी सैलरी भी मिल रही है, लेकिन पोस्टें बिल्कुल कम है। लेकिन क्या करें, अभी कोरोना काल में वैकेंसी बहुत कम निकल रही है, इसलिए जहाँ भी मौका मिले आपको फॉर्म भर के उसकी तैयारी में लग जाना है। सबसे पहले हम इसके Official Notification को देखते हैं और देखते हैं कि फीस कितनी है, इन सब बातों की चर्चा करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाएं, जिससे ऐसे ही आपसे आईटीआई से संबंधित जितने भी गवर्नमेंट जॉब की जानकारी मिलती रहेगी। ये वैकेंसीज आउट की गई है National Aluminium Company Ltd, Bharat सरकार का उपक्रम उपक्रम है ये, और मिनी रतन कंपनी है। इसमें वैकेंसी है वो बहुत ही कम आउट की गई है, लेकिन आईटीआई के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। पहला हम इसमें देखते हैं operator की है, दो वैकेंसी है, एक यूआर और एक एससी कैटेगरी से। क्वालिफिकेशन है इसमें ITI पास होना चाहिए, एनसीवीटी हो या एससीवीटी या वीटी, और आपके पास हेवी व्हीकल ड्राइविंग लाइसेंस होना ज़रूरी है। वैलिड फर्स्ट एसिड सर्टिफिकेट ये होना ज़रूरी है, और इसमें एक्सपीरियंस है वो बिल्कुल भी नहीं मांगा गया। सबसे पहले आपकी इसमें 12 मंथ की ट्रेनिंग होगी, फिर 18 मंथ के बिफोर आपको परमानेंट जॉब दे दी जाएगी। इसमें 18 से 27 साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपकी 18 वर्ष की एज है वो अट्ठाईस दो दो हज़ार इक्कीस के अनुसार काउंट की जाएगी। दूसरी वैकेंसी है वो जोट H E M M operator की है, जिसमें चार वैकेंसीज आउट की गई है। यूआर कैटेगरी से तीन है और एससी कैटेगरी से एक है। इसमें ही आपके पास 10th क्लास पास होना ज़रूरी है, उसके साथ आईटीआई होना चाहिए, एनसीवीटी या एससीवीटी किसी भी ट्रेड से। इसमें आपकी सबसे पहले 18 मंथ की ट्रेनिंग होने वाली है, उसके बाद में आपको परमानेंट कर दिया जाएगा। आगे हम इसमें देखते हैं सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, किस प्रकार आपका इसमें सिलेक्शन होगा। तो इसके लिए जितने भी कैंडिडेट फॉर्म फिल करेंगे उनकी एक शॉर्ट लिस्ट जारी की जाएगी। उसके बाद में आपको रिटन टेस्ट देना है और टेस्ट टेस्ट जिसमें आपको वेटेज रहेगा चालीस और साठ का। उसके बाद मेडिकल होने वाला है और उसके बाद में आपको जॉब के लिए बुलाया जाएगा।
एप्लीकेशन फ़ीस की हम बात करें तो जनरल ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को सौ रुपये पे करने हैं और S C S T P W ex serviceman उनके लिए फ्री फॉर्म है, तो आप फॉर्म भर सकते हैं। पेमेंट है वो आपको ऑनलाइन मोड में करना है। फॉर्म अप्लाई करने के बाद में आपको ऑनलाइन चालान कटवाना है। उसके बाद में इन सभी जो जो डॉक्यूमेंट आपके फॉर्म भरते समय लगाए हैं उनकी हार्ड कॉपी है, सेल्फ अटेस्टेड करके आपको डाक के थ्रू इस पते पे जो पता दिया हुआ है उस पर सेंड करना है, तभी आपका फॉर्म है वो माना जाएगा। फॉर्म सेंड करने की लास्ट डेट है वो है आठ ग्यारह दो हज़ार इक्कीस तक। इससे पहले पहले आपको फॉर्म है वहाँ पे सेंड करना है। अब इसके बाद में हम चर्चा करते हैं सैलरी के बारे में। सैलरी आपको बहुत ही अच्छी खासी मिलने वाली है। सबसे पहले हम पोस्ट देखी थी उसमें बारह मंथ की ट्रेनिंग के दौरान आपको बारह हज़ार पर मंथ दिए जाएंगे। उसके बाद में अठारह मंथ की और ट्रेनिंग, उसमें पंद्रह हज़ार दी जाएंगे और उसके बाद आप देख सकते हैं उनतीस हज़ार पाँच सौ से सत्तर हज़ार तक आपको सैलरी मिलने वाली है। सेकंड पोस्ट की हमने बात की थी, उसकी भी जो अठारह मंथ की आपकी ट्रेनिंग होगी उसमें आपको पंद्रह हज़ार रुपये दिए जाएंगे और उसके बाद में जो बारह मंथ की फर्स्ट में होगी उसके भी पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये दिए जाएंगे। ये ट्रेनिंग पीरियड कंप्लीट होने के बाद में आपको मेडिकल फैसिलिटी इंडोर और आउटडोर भी दी जाएगी NALCO हॉस्पिटल में। उसके बाद में आपकी सैलरी होने वाली है उनतीस हज़ार पाँच सौ से सत्तर हज़ार तक। तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और नोटिफिकेशन भी आप डाउनलोड करके देख सकते हैं, उसका भी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और भी अगर आपको इस भर्ती से संबंधित किसी प्रकार की जानकारी के लिए आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। सबसे सभी ट्रेड वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो ITI वालों के लिए अभी बहुत ही कम वैकेंसी निकाली जा रही है, तो मौका हाथ से नहीं जाने दें, फॉर्म ज़रूर अप्लाई करें। फॉर्म फीस है वो बहुत ही कम है, सौ रुपये फॉर्म फीस रखी गई है। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आने वाली ITI से संबंधित जॉब की न्यूज़ आपको प्राप्त हो सके। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।